GDA के द्वारा खोरा बार टाउंशिप में मेदान्ता, मैक्स, अपोलो सहित अन्य सुपर स्पेशालिटी होस्पिटल खोलने की तैयारी की जा रही है जिसके संबंध में GDA उपाध्यच प्रेम रंजन सिंग ने बताया कि GDA के द्वारा खोराबार में प्रस्तावित अत्याधूनिक टाउन्शिप में मेदानता एवं अपोलो जैसे बड़े सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल खुलेंगे टाउन्शिप में विक्सित किये जाने वाले मेडिसिटी में करीब तीन सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल के लिए स्थान मुहया कराया जा रहा है GDA अधिकारियों की ओर से सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल प्रबंधन के साथ वार्दा शुरू कर दिया है प्राइवेट एरिया में बड़े सुपर स्पेशाल्टी हॉस्पिटल के खुलने से गोरगपूर बिहार सहित आसपास सुविधाएं और बहतर हो सकेंगी वहीं GDA की ओर से खोराबार में करीब 170 एकड़ छेतर फल में आधुनिक तरीके से विक्सित की जा रही है इसके लिए ले आउट बनाने की प्रक्रिया चल रही है अगले कुछ दिनों में इस योजना को लॉंच कर दिया जाएगा इस संबन्ध में गोरगपूर नियूस से बात करते हुए GDA उपाध्यच प्रेम रंजन सिंग ने कहा इस Г प्रजेक्ट में जो गिए ने भार प्रोजेक्ट पूरा बनाय जा रहा है उसमें हपता 10 दिन और लगेगा लाँच होने से पहले तो उस प्रोजेक्ट में जो सबसे खास बात है कि उसमें तीन बड़े-बड़े multi-speciality hospital के लिए उसमें plot चिनित किया जा रहा है जैसे कि आप लोग को पता है बहुत सारे hospital है जो लखनू में है जैसे मिदानता है अपोलो है या मैक्स hospital है दिल्ली नोडा में इस तरह के जो बड़े-बड़े अपोलो है इस तरह के जो बड़े-बड़े hospital है हम लोग चाहते हैं कि वो गोरकपूर में भी आए और यहां पे वो अपना establish करें उसका कारण यह है कि गोरकपूर में medical का जो requirement है बहुत जादा है यहां पे गोरकपूर बिहार नेपाल आसपास तीन से चार करोड लोग और उनके परिवार यहां पे medical सुईधाओं के लिए आते हैं तो यहां पे जागर बड़े-बड़े hospital आएंगे तो उनको भी hospital का भी फाइदा रहेगा और यहां के लोगों को भी फाइदा मिलेगा इसी को देखते वे गोरकपूर विकास ट्रादिक करेंगे तो तीन तो बड़े-बड़े multi-speciality hospital का provision दिया जा रहा है इसके लावा भी दस छोटे-छोटे hospital का provision उसमें दिया जा रहा है उसके कारी चल रहा है उमीद है कि हपते-दस दिन में इसको final करके इसको रेरा में भेजा जाएगा अप्रूवल के लिए झाल